हेलो दोस्तों, SRISHTI EDUCATION HOUSE में मैं विवेक कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में bihar police exam के व्यू से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसे देखने वाले हैं। तो आइए बिना समय का विलंब किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों ये रहा पहला प्रश्न आप लोगों के सामने। बिहार सरकार द्वारा प्रतिवर्ष शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 15 फरवरी को मनाया जाता है, तो 15 फरवरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, दूसरा नंबर, दूसरा नंबर प्रश्न है दोस्तों, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गोदावरी नदी हो जाएगा। दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत बोले या फिर दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी बोले, दोनों का आंसर गोदावरी नदी ही होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हीरे का अपवर्तनांक कितना होता है? तो दोस्तों हीरे का अपवर्तनांक 2.42 होता है, लेकिन अगर ग्रेफाइट का पूछे तो उसका अपवर्तनांक 2.2 होता है, तो इसका भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चौथा नंबर, मनुष्य के शरीर के किस ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है? दोस्तों किस ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन का स्रावन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि से। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, पांचवा नंबर, शिक्षा में सुधार लाने के लिए 1917 ईस्वी में सैंडलर आयोग का गठन किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया था? तो दोस्तों ये लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय लाया गया था सैंडलर आयोग। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मोपला विद्रोह कब हुआ? तो दोस्तों मोपला विद्रोह 1921 ईस्वी को हुआ था। ये कहाँ हुआ था ये भी प्रश्न पूछता है, तो ये केरल में हुआ था दोस्तों। कभी-कभी मो-, मोपला विद्रोह का डेट 1920 से 22 रेंज में भी देता है, तो आप लोग इससे कंफ्यूज मत कीजिएगा। दोस्तों एक प्रश्न और बनता है इससे, मोपला विद्रोह का नेता कौन थे? जो केरल में हुआ था उसका नेता कौन थे? तो उसका नेता अली मुसलियार थे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मिरात उल अखबार समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों ये राजा राम मोहन राय थे। दोस्तों ये प्रथम फारसी पत्रिका थी मिरात उल अखबार। इसका स्थापना 1822 ईस्वी में कलकत्ता में किया गया था। किनके द्वारा? राजा राम मोहन राय के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? दोस्तों एन एच चौवालीस, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच चौवालीस है। ये कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो ये श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जाती है। तो आप लोग इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, गंधार कला का संबंध किससे है? दोस्तों इससे प्रश्न बनता है तो कंफ्यूजन पैदा करता है, तो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आप लोगों को ये प्रश्न दिया हूँ। गंधार कला का संबंध किससे है? तो ये भारतीय और ग्रीक कला के मिश्रण को ही गंधार कला कहा जाता है। इसमें भारतीय कला का भी मिश्रण था और ग्रीक कला का भी मिश्रण था गंधार कला में। आप लोगों को कंफ्यूजन करने के लिए ऑप्शन में भारतीय और पर्शियन भी एक देता है, तो उसको आप लोग टिक मत कीजिएगा, भारतीय और ग्रीक कला इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, दसवां नंबर, धातु का वह गुण जिसके कारण उसे तार के रूप में ढाला जाता है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों उसे तन्यता कहते हैं। यही तन्यता गुण के कारण उसे पतले तार के रूप में ढाला जाता है। अब दोस्तों इससे एक प्रश्न और बन जाता है कि सबसे अधिक तन्य धातु कौन सी है? तो वो एल्युमिनियम होती है। तो आप लोग इसे याद रखिएगा। आप लोग देखे होंगे एल्युमिनियम का तार जो घर में आप लोग यूज करते हैं कितना महीन महीन होता है। इसलिए उतना महीन होता है क्योंकि इसको सबसे, इसमें सबसे ज़्यादा तन्यता होती है। और दोस्तों एक प्रश्न और बनता है कि सर्वाधिक, सबसे अधिक आघात वर्धनीयता वाला तत्व कौन सा होता है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ए यू, यानी सोना हो जाता है। आघात वर्धनीयता बोले तो सोना और तन्यता बोले तो एल्युमिनियम हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ग्यारह नंबर, सलेम इस्पात संयंत्र किस राज्य में है? तो ये दोस्तों तमिलनाडु में है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, उपाधियों का अंत का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद 18 में है। दोस्तों इसी अनुच्छेद के तहत उपाधियों का अंत किया जाता है। अगर कोई सेना में कोई भर्ती हैं, उनको एक बहुत बड़ा सम्मान मिल गया है, उसके बाद वो गलत करते हैं, कहने का मतलब है कि राष्ट्रहित में काम नहीं करते हैं, देशद्रोही कार्य कर देते हैं, तो उनको जो सम्मान मिला होता है उसे इसी अनुच्छेद के तहत उनको वापस दिया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए, तेरहवा नंबर प्रश्न, धन्वंतरी, आर्यभट्ट एवं कालिदास किसके राज दरबार में रहते थे? तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे आप लोग याद रखिएगा। धन्वंतरी, आर्यभट्ट, कालिदास ये सभी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। एक पूछ देता है पतंजलि किसके राज दरबार में रहते थे? तो वो रहते थे पुष्यमित्र शुंग के राज दरबार में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चौदहवा नंबर, भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। इसे उद्देशिका के नाम से भी जाना जाता है, तो आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा। ऑक्टोपस का खून कैसा होता है? तो नीला रंग का होता है ऑक्टोपस का खून। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सोलह नंबर, आधुनिक आवर्त सारणी में प्रथम धात्विक तत्व कौन सा है? तो दोस्तों लिथियम है। ये पूछ रहा है कि प्रथम धात्विक तत्व मतलब प्रथम धातु कौन सा है, तो लिथियम हो जाएगा। अगर पूछ देगा आधुनिक आवर्त सारणी का प्रथम तत्व कौन सा है, तो वो हो जाएगा हाइड्रोजन। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हाइड्रोजन दोस्तों एच इसका सिंबल होता है हाइड्रोजन का, आप सभी लोग जानते होंगे एच हाइड्रोजन का सिंबल होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सत्रहवा नंबर, सेन वैट का संबंध किससे है? तो ये केंद्रीय उत्पाद शुल्क से है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, वास्तविक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो दोस्तों वास्तविक है प्रत्यय, पिछले वीडियो में मैं बताया था उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में। तो प्रत्यय जो होता है जो शब्द के लास्ट में लगता है, तो ये जो है प्रत्यय है, और जो शब्द के पहले लगता है वो उपसर्ग होता है। तो वास्तविक में कौन सा प्रत्यय है? वास्तविक में इक प्रत्यय है। अब बिक देखकर आप लोग बिक मत टिक लगा दीजिएगा, क्योंकि बिक कोई प्रत्यय नहीं होता है, इक प्रत्यय होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, स्वाधीन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों स्वाधीन शब्द का संधि विच्छेद पूछा जा रहा है, तो इसका संधि विच्छेद हो जाएगा स्वजोड़ अधीन। स्वजोड़ अधीन स्वाधीन शब्द का संधि विच्छेद होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बीसवां नंबर, जो आज का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, पांच क्रमिक विषम संख्याओं का औसत इक्कीस है, तो उनमें सबसे छोटी संख्या कौन है? दोस्तों इसका आप लोग हल करके आंसर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अभी मैं आप लोगों को इसे बताता हूँ।
कैसे इसे बनाया जाता है। दोस्तों पूछ रहा है कि पांच क्रमिक विषम संख्याओं का औसत इक्कीस है, तो आप सभी लोग जानते हैं जो औसत होता है वो बीच में होता है, तो इक्कीस को बीच में लिख दीजिए। अब उसके बाद बोल रहा है उनमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो इसके दो आगे जो आएगा, क्योंकि विषम संख्या के बारे में पूछ रहा है, तो दो आगे जो आएगा इससे बड़ी संख्या हो जाएगा, तो इक्कीस के बाद तेईस होगा, उसके बाद पच्चीस होगा, और इससे जो पहले आएगा, देखिए एक आएगा क्या, दो पहले उन्नीस आ जाएगा, उन्नीस, उसके बाद एक सत्रह आ जाएगा, क्योंकि विषम संख्या पूछा है तो सत्रह उन्नीस इक्कीस तेईस पच्चीस, तो सबसे छोटी पूछा है, सबसे छोटी विषम संख्या क्या होगी, तो इसकी सबसे छोटी संख्या कौन सी हो जाएगी, सत्रह हो जाएगी। और अगर सबसे बड़ा पूछता तो सबसे बड़ा में पच्चीस हो जाता। तो इस प्रश्न के अनुसार option number B right answer हो जाएगा। दोस्तों ये था आज का आखिरी प्रश्न। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा, और जो भी दोस्त चैनल पर नए होंगे वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक भी कर देंगे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।